Welcome to my channel Shinny Roops guys, और मेरा नाम है रूपा। मेरे चैनल पे मैं पोस्ट करती हूँ fashion, DIY, shopping, makeup, skin care और ट्रैवल टूर रिलेटेड वीडियोस। आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बात करने वाली हूँ बालों को लेकर। बालों को लेकर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, विंटर आ गया है तो इसीलिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बालों को सिल्की और स्मूथ रखना हम सभी को पसंद है। सिल्की और स्मूथ अगर बाल होते हैं तो उनको आप ओपन भी रख सकते हो, लेकिन अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा फ्रीज हो जाते हैं, उसका मेन रीज़न होता है कि आपके बालों में सही तरीके का मॉइस्चराइज़र नहीं है। आप जो शैम्पू यूज़ करते हो या फिर जो पैक यूज़ करते हो वो सही तरीके से आपके बालों को नरिश नहीं कर रहा है, पोषण नहीं दे रहा है। या फिर कभी कभार हम ऑयलिंग को स्किप कर जाते हैं, काम रहता है, टाइम नहीं रहता है। ऑयलिंग भी एक लंबा प्रोसेस है तो उसके लिए भी थोड़ा टाइम की ज़रूरत होती है और आजकल तो सब लोग बहुत ज़्यादा बिजी हो गए हैं, तो इसकी वजह से बाल दिन ब दिन रूखे हो जाते हैं। अगर हम बालों में बहुत ज़्यादा स्ट्रेटन करते हैं, केमिकल यूज़ करते हैं, रिबॉन्डिंग करते हैं, कर्ल करते हैं या फिर बहुत ज़्यादा हीट यूज़ करते हैं, तो इन सब रीज़नों की वजह से भी हमारे बाल दिन ब दिन झाड़ू की तरह हो जाते हैं, स्प्लिटेंस हो जाते हैं, बाल बहुत जल्दी पक भी जाते हैं और उसके साथ साथ रूखे हो जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों को एक ऐसे पैक के बारे में बताऊंगी जिसको यूज़ करके एक ही वॉश में आपके बालों में डिफरेंट, मतलब बहुत ज़्यादा चेंज दिखेगा। मैंने दो बार ही यूज़ किया है और मेरे बाल इतने सिल्की हो गए हैं कि मैं बता नहीं सकती, क्योंकि मैं भी बहुत ज़्यादा बालों को स्ट्रेटन करती हूँ, रिबॉन्डिंग करती हूँ। फ्रॉम 2011 मैं अपने बालों को रिबॉन्डिंग करती आ रही हूँ, तो you can understand कि मेरे बालों में कितना स्ट्रेन पड़ता है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्लिप में कि मैं किस पैक के बारे में बात कर रही हूँ। तो आज मैं बात कर रही हूँ mayonnaise के बारे में, जिसको हम खाने के लिए यूज़ करते हैं। हम ब्रेड के साथ खाते हैं, mayonnaise से पास्ता बना के खाते हैं, या बहुत अच्छा लगता है mayonnaise से बना हुआ पास्ता। एनीवेज, खाने के साथ साथ हम mayonnaise को बालों पे भी लगा सकते हैं। mayonnaise मार्केट में दो टाइप के मिलते हैं, एक होता है वेज mayonnaise और एक होता है एक एग mayonnaise. अब अगर आपको एग से एलर्जी है तो आप मार्केट से वेज mayonnaise ला के लगा सकते हैं, लेकिन अगर आपको एग से एलर्जी नहीं है तो आप एग mayonnaise भी लगा सकते हो। एग mayonnaise आप घर पे भी बना सकते हो। उसके लिए अंडे का जो सफ़ेद वाला पोर्शन है उसको लेना पड़ता है, उसके साथ थोड़ी सी विनेगर और थोड़ा सा ऑलिव ऑयल मिला के उसको ऐसे करके घुमाना पड़ता है। 10-15 मिनट तक अच्छे से मिक्स करने के बाद वो एकदम सफ़ेद होके ऐसे गाढ़ा बन जाता है और वो mayonnaise बन जाता है। तो उसको आप बालों पे लगा सकते हो। इन केस अगर आपको एलर्जी है तो आप वेज mayonnaise मार्केट से लाइए और उसको यूज़ कीजिए। mayonnaise के बहुत सारे फ़ायदे हैं बालों में लगाने का। नंबर 1 is, अगर आपने बालों में कलर किया है तो mayonnaise लगाएंगे आप तो लंबे समय तक आपके बालों में कोई रूखापन नहीं आएगा। अगर आप बहुत ज़्यादा बालों को रीबॉन्डिंग या फिर स्ट्रेटनिंग करते हो तो उसके लिए भी mayonnaise अगर आप एज अ पैक यूज़ करोगे वीकली एक बार या फिर दो बार, तो उससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा होगा, आपके बाल रूखे नहीं होंगे। अगर आपके नए बालों का जो ग्रोथ है वो नहीं हो रहा है, दिन ब दिन आपके बाल झड़ रहे हैं लेकिन न्यू ग्रोथ नहीं आ रहे, तो वो वाला जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए भी आप mayonnaise का यूज़ कर सकते हो। और इसके साथ साथ बालों को extra silky, extra smooth and super shiny बनाने के लिए भी आप mayonnaise का यूज़ कर सकते हो। तो mayonnaise के बहुत सारे फ़ायदे हैं। नेक्स्ट क्लिप में मैं आप लोगों को दिखाती हूँ mayonnaise का एप्लीकेशन, कैसे आप अपने बालों पे mayonnaise का अप्लाई कर सकते हैं।
सो गाइज़, अभी देख लेते हैं mayonnaise का एप्लीकेशन और उसके लिए बालों को सेक्शन पे डिवाइड कीजिए और उसके बाद ब्रश की मदद से mayonnaise को बालों पे और स्कैल्प में लगा लीजिए। लगाने के बाद आपको 15 से 20 मिनट वेट करना है और उसके बाद कोई अच्छा सा शैम्पू लेके बालों को अच्छे से वॉश कर लीजिए। mayonnaise थोड़ा चिपक जाता है बालों में, तो मेक श्योर कि आपने बालों को अच्छे से वॉश कर लिया है शैम्पू से। ये जो प्रोसेस है इसको आपको बस वीकली 2 बार ही फॉलो करना है, आपको विजिबल चेंज एक हफ्ते में ही दिख जाएगा।
सो गाइज़, ये था मेरा आज का वीडियो। मैंने डेमो भी दिखा दिया आप लोगों को, बता भी दिया mayonnaise के कितने सारे गुण हैं। लेकिन अगर मैं अपने बालों में इसका इफेक्ट आपको नहीं दिखाऊंगी तो ऑब्वियसली आप लोगों को यकीन नहीं होगा, तो इसलिए मैंने बालों को खोल दिया है। You can see my hair, ये बहुत ज़्यादा सिल्की हो गए हैं। मैंने ऐसे ही जो यहाँ पे जो क्लचर था जिसको मैंने लगाया था उसको ओपन कर दिया है और कोम भी नहीं किया, and they are like super silky and super shiny. बहुत अच्छा इफेक्ट आया है। मैंने सिर्फ 2 बार यूज़ किया है। अभी इसको यूज़ कीजिए और आपके बाल अगर बहुत ज़्यादा रूखे हैं, फ्रीजी है, ड्राई है, I am telling you बहुत अच्छा काम करेगा इसको ये आपके ऊपर। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching and I will be back with another video. Bye bye.